Best earphones, earbuds, neckband और वायरलेस का कोई भी headset कौन सा है। अब ये चीज ना हमारी जो जनरेशन जब फोन लेती है या फिर कभी भी फ्यूचर में जब हम लोग हमारे earbuds या neckband वगैरह लेने की सोचते हैं तो ये क्वेश्चन जरूर होता है कि भाई उसमें डीले नहीं रहना चाहिए। अब बहुत सारे लोगों को डीले के भी बारे में पता नहीं होगा तो मैं बता देता हूँ। स्पेशली जब आप BGMI या PUBG खेल रहे होते हो तो पूरा ऑलमोस्ट एक सेकेंड का डीले होता है आपके फोन से उस ईयरफोन्स तक या earbuds तक उस चीज को, साउंड को पहुंचने के लिए, तो उस चीज को बोलते हैं डीले। और जब यहाँ पे आ जाती है बात कि भैया हमें कोई डीले नहीं चाहिए, तो उस बात पे है ये वीडियो। तो चलिए अब हम अपनी प्रक्रिया शुरू कर लेते हैं और हम सबसे पहले बात कर लेते हैं कि भाई ऐसी क्या चीज है जिसकी वजह से हमें अपने फोन से अपने earbuds तक कोई भी डीले देखने को ना मिले। तो उसमें जो सबसे बड़ी चीज मैटर करती है वो है लेटेंसी। अब लेटेंसी क्या है मैं पहले ये बता देता हूँ। ये एक आप कह सकते हो लैग की तरह आप समझ सकते हो कि जो नेटवर्क है हमारे फोन से लेके हमारे earbuds तक उसमें पहुंचने में डिस्टेंस जो भी रहता है उनका, उसमें जो टाइम टेकन रहता है वो। अब और सीधे लैंग्वेज में कह दूं तो आपकी जो फोन की लेटेंसी है वो आपके headset से मैच करनी चाहिए, तो ही जाके आपको एक जीरो का मिलने वाला है, जीरो सेकेंड या जीरो मिली सेकेंड का आप कह सकते हो आपको एक टाइम डिस्टेंस मिलने वाला आपके headset से आपके फोन तक। तो ये चीज हो चुकी है लेटेंसी। तो अब बात कर लेते हैं कि हमें कौन से यूज करने चाहिए। अभी एग्जांपल के लिए मैं आपको बताता हूँ कि अगर आपका फोन वन प्लस का है तो आप जो earbuds लेंगे या फिर ये neckband लेंगे वो होने चाहिए वन प्लस के, because जो कंपनी बनाती है ना अपने ही उनकी लेटेंसी मैच करती है। ये नहीं कि अगर आपका फोन शाओमी का है और आप वन प्लस के earbuds ले लो तो फिर वो लेटेंसी मैच नहीं करती। वही अगर आप वन प्लस का कोई भी फोन लेते हो उसके साथ में वन प्लस के कोई भी बुलेट्स या रेजर बुलेट जो भी रहते हैं उनके वो सारे लेते हो तो उसकी लेटेंसी मैच करती है। सेम फॉर ईयरफोन्स बनाता है और ईयरफोन्स भी, earbuds भी बनाता है, तो आप वो ट्राई कर सकते हो। और साथ ही में जैसे हमारे और भी कंपनीज है जो कि अपने ही फोन्स और अपने ही earbuds बनाती है, तो आप सेम कंपनी के लीजिए तो ही आपको जीरो का लैग देखने को मिलेगा। और अब बात आ जाती है कि भैया अगर हमारी कंपनी बनाती ही नहीं है, समझ लीजिए आपके पास पोको का फोन है या ऐसी कोई और कंपनी जो कि earbuds बनाती ही नहीं है, तो हम क्या करें? तो आप एक काम कर सकते हैं, आप जो ऑलरेडी जो म्यूजिक की इंडस्ट्री में जो अच्छे खासे लेवल पे जा चुकी कंपनीज है जो कि है बोट, JLB और ऐसे जो भी अच्छी अच्छी कंपनीज रहती है, आप उनकी तरफ जा सकते हैं, because उनकी लेटेंसी हाँ एक्यूरेट मैच नहीं करेगी बट अच्छे खासे रहेंगे। और इसका मतलब ये भी नहीं कि आप Realme का बोलते हैं तो आप Realme का कोई भी उठा लेंगे, थोड़ा सा अभी उसके साउंड क्वालिटी में वो अलग बात हो जाती है, लेकिन हाँ ये जो डिस्टेंस है, ट्रैवल टाइम है इसके साउंड का आपको यहाँ पे कम देखने को मिलने वाला है, because आप एक परफेक्ट लेटेंसी का अपना headset और फोन ले रहे हो तो वो अच्छी बात है। तो डायरेक्टली मैं आपको ये कहना चाहता हूँ कि अगर आपका फोन जिस भी कंपनी का है, अगर आपकी वो कंपनी ईयरफोन्स बनाती है, headphones बनाती है, तो आप उसी के लो, आपको जीरो लैग मिलने वाला है। तो गाइज यही था आज के इस वीडियो में, फटाफट से चैनल को Subscribe कर दो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.